मेरे प्यारे देशवासियो, तेजी से आगे बढ़ते हमारे देश में डिजिटल india की ताकत कोनेकोने में दिख रही है। डिजिटल india की शक्ति को घरघर पहुंचाने में अलगअलग ऐप्स की बड़ी भूमिका होती है। ऐसा ही एक ऐप है ईसंजीवनी। इस ऐप से टेली कंसल्टेशन यानी दूर बैठे वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से डॉक्टर से अपनी बीमारी के बारे में सलाह कर सकते हैं। इस ऐप का उपयोग करके अब तक टेली कंसल्टेशंस करने वालों की संख्या 10 करोड़ के आंकड़े को पार कर गई है। आप कल्पना कर सकते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से 10 करोड़ कंसल्टेशंस, मरीज और डॉक्टर के साथ अद्भुत नाता, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। इस उपलब्धि के लिए मैं सभी डॉक्टरों और इस सुविधा का लाभ उठाने वाले मरीजों को बहुतबहुत बधाई देता हूँ। भारत के लोगों ने तकनीक को कैसे अपने जीवन का हिस्सा बनाया है, ये इसका जीता जागता उदाहरण है। हमने देखा है कि कोरोना के काल में ईसंजीवनी ऐप, इसके जरिए टेली कंसल्टेशन लोगों के लिए एक बड़ा वरदान साबित हुआ है। मेरा भी मन हुआ कि क्यों न इसके बारे में Mann Ki Baat में हम एक डॉक्टर और एक मरीज से बात करें, संवाद करें और आप तक बात को पहुंचाएं। हमें जानने की कोशिश करें कि टेली कंसल्टेशन लोगों के लिए आखिर कितना प्रभावी रहा है। हमारे साथ सिक्किम से डॉक्टर मदन मणि जी हैं। डॉक्टर मदन मणि जी रहने वाले सिक्किम के ही हैं, लेकिन उन्होंने एमबीबीएस धनबाद से किया और फिर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से एमडी किया। वो ग्रामीण इलाकों के सैकड़ों लोगों को टेली कंसल्टेशन दे चुके हैं। नमस्कार, नमस्कार मदन मणि जी।
जी नमस्कार सर।
मैं Narendra modi बोल रहा हूँ।
जी जी सर।
आप तो बनारस में पढ़े हैं,
जी मैं बनारस में पढ़ा हूँ सर।
अपना मेडिकल एजुकेशन वहीं हुआ।
जी जी।
तो जब आप बनारस में थे तब का बनारस और आज बदला हुआ बनारस कभी देखने गए कि नहीं गए?
जी प्रधानमंत्री जी मैं जा नहीं पाया हूँ जब से मैं वापस सिक्किम आया हूँ, लेकिन मैंने सुना है कि काफी बदल गया है।
तो कितने साल हो गए आपको बनारस छोड़े?
बनारस 2006 से छोड़ा हुआ हूँ सर।
ओह, फिर तो आपको जरूर जाना चाहिए।
जी जी।
अच्छा, मैंने फ़ोन तो इसलिए किया कि आप सिक्किम के अंदर दूर सुदूर पहाड़ों में रह करके वहाँ के लोगों को टेलीकंसल्टेशन का बहुत बड़ी सेवाएं दे रहे हैं।
जी।
मैं Mann Ki Baat के श्रोताओं को आपका अनुभव सुनाना चाहता हूँ।
जी।
जरा मुझे बताइए कैसा अनुभव रहा है?
अनुभव बहुत बढ़िया रहा प्रधानमंत्री जी। क्या है कि सिक्किम में बहुत नज़दीक का जो पीएचसी है वहाँ जाने के लिए भी लोगों को गाड़ी में चढ़ के कम से कम एक दो सौ रुपया लेके जाना पड़ता है और डॉक्टर मिले नहीं मिले ये भी एक प्रॉब्लम है। तो टेलीकंसल्टेशन के माध्यम से लोग हम लोग से सीधे जुड़ जाते हैं, दूर दराज के लोग। हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के जो सीएचओ होते हैं वो लोग हम लोग से कनेक्ट करवा देते हैं और हम लोग का जो पुराने उनके बीमारी है उनकी रिपोर्ट्स, उनका अभी का प्रेजेंट कंडीशन, सारी चीजें हम लोग को वो बता देते हैं।
यानी डॉक्यूमेंट ट्रांसफर करते हैं?
जी जी, डॉक्यूमेंट्स ट्रांसफर भी करते हैं और अगर ट्रांसफर नहीं कर सके तो वो पढ़ के हम लोग को बताते हैं।
वहाँ का वेलनेस सेंटर का डॉक्टर बताता है।
जी, वेलनेस सेंटर में जो सीएचओ रहता है, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर।
और जो पेशेंट है वो अपनी कठिनाइयाँ आपको सीधी बताता है।
जी, पेशेंट भी कठिनाई हमको बताता है। फिर पुराने रिकॉर्ड्स देख के फिर अगर कोई नई चीजें हम लोग को जानना है, जैसे किसी का चेस्ट ऑस्कल्टेट करना है, अगर उसको पैर सूजा है कि नहीं, अगर सीएचओ ने नहीं देखा है तो हम लोग उसको बोलते हैं कि जाके देखो सूजन है नहीं है, आंख देखो एनीमिया है कि नहीं है, उसका अगर खांसी है तो चेस्ट को ऑस्कल्टेट करो और पता करो कि वहाँ पे साउंड है कि नहीं।
आप वॉइस कॉल से बात करते हैं या वीडियो कॉल का भी उपयोग करते हैं?
जी, वीडियो कॉल का उपयोग करते हैं।
तो आप पेशेंट को भी आप भी देखते हैं?
पेशेंट को भी देख पाते हैं। जी।
पेशेंट को क्या फीलिंग आता है?
पेशेंट को अच्छा लगता है क्योंकि डॉक्टर को नजदीक से वो देख पाता है, उसको कंफ्यूजन रहता है कि उसका दवा घटाना है बढ़ाना है, क्योंकि सिक्किम में ज्यादातर जो पेशेंट होते हैं वो डायबिटीज, हाइपरटेंशन के आते हैं और एक डायबिटीज और हाइपरटेंशन के दवा को चेंज करने के लिए उसको डॉक्टर मिलने के लिए कितना दूर जाना पड़ता है, लेकिन टेलीकंसल्टेशन के थ्रू वहीं मिल जाता है और दवा भी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर में फ्री ड्रग्स इनिशिएटिव के थ्रू मिल जाता है, तो वहीं से दवा भी लेके जाता है वो।
अच्छा मदन मणि जी, आप तो जानते ही हैं कि पेशेंट का एक स्वभाव रहता है कि जब तक वो डॉक्टर आता नहीं है, डॉक्टर देखता नहीं है, उसको संतोष नहीं होता है और डॉक्टर को भी लगता है जरा मरीज को देखना पड़ेगा। अब आज सारा ये टेलीकॉम कंसल्टेशन होता है तो डॉक्टर को क्या फील होता है, पेशेंट को क्या फील होता है?
जी, वो हम लोग को भी लगता है कि अगर पेशेंट को लगता है कि डॉक्टर को देखना चाहिए तो हम लोग को जो जो चीजें देखना है वो हम लोग सीएचओ को बोल के वीडियो में ही हम लोग देखने के लिए बोलते हैं। और कभी-कभी तो पेशेंट को वीडियो में ही नजदीक में आके उसकी जो परेशानियां हैं, अगर किसी को चर्म का प्रॉब्लम है, स्किन का प्रॉब्लम है, तो वो हम लोग को वीडियो से ही दिखा देते हैं, तो संतुष्टि रहता है उन लोगों को।
हम्म, हम्म।
और बाद में उसका उपचार करने के बाद उसको संतोष मिलता है, क्या अनुभव आता है? पेशेंट ठीक हो रहे हैं?
जी, बहुत संतोष मिलता है, हमको भी संतोष मिलता है सर, क्योंकि मैं अभी स्वास्थ्य विभाग में हूँ और साथ साथ में टेलीकंसल्टेशन भी करता हूँ, तो फाइल के साथ साथ पेशेंट को भी देखना मेरे लिए बहुत अच्छा सुखद अनुभव रहता है।
एवरेज कितने पेशेंट आपको टेलीकंसल्टेशन के आते होंगे?
अभी तक मैंने 536 पेशेंट देखे हैं।
ओह, यानी कि आपको काफ़ी इसमें महारत आ गई है।
जी, अच्छा लगता है देखने में।
चलिए, मैं आपको शुभकामनाएँ देता हूँ। इस टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए आप सिक्किम के दूर सुदूर जंगलों में, पहाड़ों में रहने वाले लोगों की इतनी बड़ी सेवा कर रहे हैं। और खुशी की बात है कि हमारे देश के दूर दराज क्षेत्र में भी टेक्नोलॉजी का इतना बढ़िया उपयोग हो रहा है। चलिए, मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई।
Thank you.
साथियों, डॉक्टर मदन मणि जी की बातों से साफ है कि ई संजीवनी ऐप किस तरह उनकी मदद कर रहा है। डॉक्टर मदन जी के बाद अब हम एक और मदन जी से जुड़ते हैं। ये उत्तर प्रदेश के चंदौली जिले के रहने वाले मदन मोहनलाल जी हैं। अब ये भी संयोग है कि चंदौली भी बनारस से सटा हुआ है। आइए मदन मोहन जी से जानते हैं कि ई संजीवनी को लेकर एक मरीज के रूप में उनका अनुभव क्या रहा है। मदन मोहन जी प्रणाम।
नमस्कार नमस्कार साहब।
नमस्कार। अच्छा, मुझे बताया गया है कि आप डायबिटीज़ के मरीज हैं और आप टेक्नोलॉजी का उपयोग करके टेली कंसल्टेशन कर करके अपनी बीमारी के संबंध में मदद लेते हैं।
जी। जी।
एक पेशेंट के नाते, एक दर्दी के रूप में मैं आपके अनुभव सुनना चाहता हूँ ताकि मैं देशवासियों तक इस बात को पहुंचाना चाहूँ कि आज की टेक्नोलॉजी से हमारे गाँव में रहने वाले लोग भी किस प्रकार से इसका उपयोग कर सकते हैं। जरा बताइए कैसे करते हैं।
ऐसा है सर कि हॉस्पिटलें दूर हैं और जब डायबिटीज़ हमको हुआ तो हमको जो है पाँच छः किलोमीटर दूर जाकर इलाज करना पड़ता था, दिखाना पड़ता था। और जब से व्यवस्था आप द्वारा बनाई गई है, इससे है कि मैं जाता हूँ, हमारा जांच होता है, हमको बाहर के डॉक्टरों से बात भी करा देती हैं और दवा भी दे देती हैं। इससे हमको बड़ा लाभ है और लोगों को भी लाभ है इससे।
तो एक ही डॉक्टर हर बार आपको देखते हैं कि डॉक्टर बदलते जाते हैं?
जैसा उनको नहीं समझ डॉक्टर को दिखा देती हैं, वही बात करके दूसरे डॉक्टर से हमसे बात कराती हैं।
और डॉक्टर आपको जो गाइडेंस देते हैं वो आपको पूरा फायदा होता है उससे?
हमको फायदा होता है, हमको उससे बहुत बड़ा फायदा है और गांव के लोगों को भी फायदा उससे है। सभी लोग वहाँ पहुंचते हैं कि भैया हमारा बीपी है, हमारा शुगर है, टेस्ट करो, जांच करो, दवा बताओ। और पहले तो पाँच छः किलोमीटर दूर जाते थे, लंबी लाइन लगी रहती थी, पैथोलॉजियों में लाइन लगी रहती थी, एक एक दिन का समय नुकसान होता था
मतलब आपका समय भी बच जाता है।
और पैसा भी व्यय होता था। यहाँ तो निःशुल्क सेवाएं सब हो रही हैं।
अच्छा, जब आप अपने सामने डॉक्टर को मिलते हैं तो एक विश्वास बनता है, चलो भाई डॉक्टर हैं, उन्होंने मेरी नाड़ी देख ली है, मेरी आंखें देख ली है, मेरा जीभ को भी चेक कर लिया है, तो एक अलग फीलिंग आता है। अब ये टेली कंसल्टेशन करते हैं तो वैसा ही फिर संतोष होता है आपको?
हाँ, संतोष होता है कि हम हमारी नाड़ी पकड़ रहे हैं, आला लगा रहे हैं, ऐसा मुझे महसूस होता है। और हमको बड़ा तबीयत खुश होती है कि भाई इतनी अच्छी व्यवस्था आप द्वारा बनाई गई है, जिससे कि हमको यहाँ परेशानी थी, जाना पड़ता था, गाड़ी भाड़ा देना पड़ता था, वहाँ लाइन लगाना पड़ता था और सारी सुविधाएं हमको घर बैठे बैठे मिल रही है।
चलिए मदन मोहन जी, मेरी तरफ से आपको बहुत शुभकामनाएं हैं। उम्र के इस पड़ाव पर भी आप टेक्नोलॉजी को सीखे हैं, टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हैं। औरों को भी बताइए ताकि लोगों का समय भी बच जाए, धन भी बच जाए और उनको जो भी मार्गदर्शन मिलता है उससे दवाइयाँ भी अच्छे ढंग से हो सकती हैं।
हाँ, और क्या।
चलिए, मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं आपको मदन मोहन जी।
बनारस को साहब आपने काशी विश्वनाथ को एकदम बना दिया, डेवलपमेंट कर दिया, ये आपको बधाई हमारे तरफ से।
मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। हमने क्या बनाया जी, बनारस के लोगों ने बनारस को बनाया है, नहीं तो हम तो माँ गंगा की सेवा के लिए माँ गंगा ने बुलाया है, बस और कुछ नहीं।
<laughs>
ठीक है जी, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। प्रणाम जी।
नमस्कार सर।
नमस्कार जी। साथियों, देश के सामान्य मानवी के लिए, मध्यम वर्ग के लिए, पहाड़ी क्षेत्रों में रहने वालों के लिए ई संजीवनी जीवन रक्षा करने वाला ऐप बन रहा है। ये है भारत की डिजिटल क्रांति की शक्ति और इसका प्रभाव आज हम हर क्षेत्र में देख रहे हैं। भारत के UPI की ताकत भी आप जानते ही हैं। दुनिया के कितने ही देश इसकी तरफ आकर्षित हैं। कुछ दिन पहले ही भारत और सिंगापुर के बीच UPI पे नाउ लिंक लॉन्च किया गया। अब सिंगापुर और भारत के लोग अपने मोबाइल फोन से उसी तरह पैसे ट्रांसफर कर रहे हैं जैसे वे अपनेअपने देश के अंदर करते हैं। मुझे खुशी है कि लोगों ने इसका लाभ उठाना शुरू कर दिया है। भारत का ई-संजीवनी ऐप हो या फिर UPI, ये ईज़ ओएफ लिविंग को बढ़ाने में बहुत मददगार साबित हुए हैं।